Hello guys, welcome to my channel GURSEHAJ Coaching Classes. I hope guys well. Guys आज की वीडियो में हम बात करेंगे dece की Assignments के बारे में। अ, जैसे जिन बच्चों ने जैन सेशन में एडमिशन लिया था उन बच्चों की मोस्टली इंक्वायरी आ रही थी कि मैम हमारी अभी Assignment Submit होनी स्टार्ट हो चुकी है, प्लीज़ हमें गाइड करें कि हमने कब अपनी Assignment Submit करनी है और कहाँ अपनी Assignment Submit करनी है। आज की इस वीडियो में Assignments के ऑल डाउट्स हम क्लियर करेंगे। इसके साथ ही एक इन्फॉर्मेशन ये भी प्रोवाइड करूंगी, अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते हो, क्योंकि मोस्ट ऑफ स्टूडेंट्स की इंक्वायरी आ रही थी कि मैम हमें 2 इयर्स डिप्लोमा करना है, हम कहाँ से कर सकते हैं, तो उसके बारे में भी बताऊंगी। सो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो देखिए गाइस, पहले तो हम Assignments के बारे में बता देते हैं। जिन बच्चों ने जनवरी फरवरी मार्च मंथ में एडमिशन लिया था उन बच्चों की जो Assignment Submit होनी अभी स्टार्ट हो चुकी है। आप अपनी Assignments जो है प्रॉपर वे में बना के स्टडी सेंटर Submit करनी है। देखिए, अ, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन बच्चों ने एडमिशन तो करवा लिया था बट नेक्स्ट वाले जो स्टेप्स हैं उनको कुछ नहीं पता कि Assignments कैसे बनानी है, पीडीएफ कहाँ से लेनी है, क्वेश्चन पेपर कहाँ से डाउनलोड करनी है और इसके बाद जो प्रोजेक्ट बनाना है वो कैसे बनाना है। इसके लिए सबसे शॉर्टकट मेथड ये है कि आप मुझे दिए गए इस नंबर पे जो मैंने व्हाट्सअप नंबर शो किया है मुझे मैसेज करो, सभी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूँगी। अभी शॉर्टकट में ये बता देती हूँ, जो Assignments होती है dece course की, जिसको मीनिंग हम बोलते हैं जैसे डिप्लोमा इन एलिमेंट्री जो हमारा कोर्स है उसको हम Ntt भी बोल सकते हैं, बट इसका जो कोर्स कोड है, जो कोड है वो dece ही है। इसकी तीन Assignment होती हैं, dece 1, dece 2 and dece 3। तो जो तीनों आपको, जो तीन आपकी Assignments है वो तीनों Assignments आपको हार्ड कॉपी में रेडी करके अपने स्टडी सेंटर Submit करनी होती है। स्टडी सेंटर कौन सा है, बहुत सारे बच्चों को तो ये भी नहीं पता कि स्टडी सेंटर हमारा कौन सा है। जब भी आपने एडमिशन लिया होगा उस टाइम आप 2 सेंटर फिल करते हो, एक स्टडी सेंटर, सेकंड होता है रीजनिंग सेंटर। तो स्टडी सेंटर का जो नेम होगा, मान के चलो किसी भी कॉलेज का जो नेम है वो आपका स्टडी सेंटर होगा, वहाँ पे आपको वो तीन जो Assignments है वो Submit करनी है। जो एक Assignments हमारी रहती है, अभी क्वेश्चन आ रहा था, कमेंट्स आ रहा था कि मैम कितने पेजेस की Assignment हम बनाएं। तो देखिए गाइस, जो एक Assignments रहती है मोस्टली 50 से अबव पेजेस की बनती है, बाकी डिपेंड करता है आपकी राइटिंग पे, आपके कंटेंट पे, आप क्वेश्चंस को कितना लेंथी लिखते हो, कितना शॉर्ट करके लिखते हो, उस पर डिपेंड करता है। मोस्टली 45 से 50 पेजेस के बीच में आपकी एक Assignment कवर हो जाती है। अगर आप ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करके लिखते हो, डायग्राम क्रिएट करते हो, तो 60 या 65 तक भी आपकी Assignments क्या है पहुँच जाती हैं। सेम ही आपको dece 2 रेडी करनी है, सेम ही आपको dece 3 रेडी करनी है। मान के चलो आपने जो Assignments है वो बना लिया, कौन से पेजेस पे बनानी है, Assignment शीट्स ले सकते हो। जैसे मार्केट में जाओगे, किसी भी बुक डिपो पे जाओगे, वहाँ पे उनको बोल देना कि मुझे बोथ साइड लाइंस वाली शीट्स दे दो जिस पे हम Assignments रिटर्न करते हैं। क्योंकि लाइंस वाली शीट्स पे क्या होता है, आपकी प्रैक्टिस होती है, आपकी राइटिंग अच्छी होती है। अगर आप कंफर्टेबल हो तो आप ए फोर शीट्स भी ले सकते हो, प्लेन शीट्स अगर आप लिख सकते हो उस पर तो उस पर भी आप बना सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। पेन कौन से यूज़ कर सकते हो, ब्लू यूज़ कर सकते हो, ब्लैक यूज़ कर सकते हो, कलरफुल जैसे स्पार्कल पेन यूज़ कर सकते हो। मैंने इस पर पहले भी वीडियो बना रखी है, प्रॉपर मेंशन भी किया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक भी कर सकते हो उस वीडियो को जिसमें मैंने प्रॉपर बताया है कि कौन कौन से पेन कैसे कैसे यूज़ करने हैं। तो वो सभी पेन्स वगैरह यूज़ करके आपने कंटेंट कंप्लीट कर लेना है। अगर आपके पास क्वेश्चन पेपर है असाइनमेंट्स के तो वेरी गुड है, अगर क्वेश्चन पेपर नहीं है तो मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे असाइनमेंट्स के बोथ मीडियम में क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपके पास बुक्स आ चुकी है, क्योंकि जैन वाले स्टूडेंट्स के पास सभी के पास बुक्स आ चुकी है, अगर बुक्स है खुद आप वहाँ से मीनिंग फाइंड कर सकते हो क्वेश्चंस तो वेरी गुड है, आप फाइंड करके रिटर्न कर सकते हो। अगर आपको उसकी सॉल्व पीडीएफ चाहिए, मान के चलो आपको कंटेंट का सॉल्व सोल्यूशन चाहिए कि मैम सॉल्व सोल्यूशन प्रोवाइड कर दो, हम देख के खुद बना सकते हैं, तो आप हमसे सॉल्व कंटेंट ले सकते हो। जो एक असाइनमेंट्स की पीडीएफ की कॉस्ट रहती है वो हंड्रेड रुपीज़ कॉस्ट रहती है। थ्री हंड्रेड में हम तीनों असाइनमेंट्स की सॉल्व पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे, क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे, फर्स्ट पेज भी आपको प्रोवाइड करेंगे जिसमें आपकी सभी इन्फॉर्मेशन होगी, बताएंगे भी प्रॉपर कि कैसे इसको मैनेज करके फिर स्टडी सेंटर सबमिट करना है। मान के चलो जिन बच्चों ने अभी अपनी असाइनमेंट्स कंप्लीट कर रखी है, D C one two and three सब कंप्लीट कर लिया है, तो आपने क्या करना है, अपनी असाइनमेंट्स के आगे पहले तो फर्स्ट पेज असाइनमेंट का फर्स्ट पेज से आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और वहां से डाउनलोड करके फर्स्ट पेज का प्रिंट निकाल सकते हो। अगर सिंपल चाहिए तो क्रोम पे जाकर भी सर्च कर सकते हो, IGNOU assignment फर्स्ट पेज वहां से मिल जाएगा। ये चीज़ हो गया। उसके बाद आपने जो क्वेश्चन पेपर है, आपके असाइनमेंट्स के क्वेश्चन पेपर है D C one two and three तीनों के प्रिंट निकालने हैं। जैसे डी सी वन है उसके आगे डी सी वन का लगेगा, डी सी टू के आगे डी सी टू का, डी सी थ्री के आगे डी सी थ्री का क्वेश्चन पेपर लगेगा। फिर आपका लगेगा I card, जो आपका I card है IGNOU वाला, तीसरे नंबर पे आपने IGNOU का I card लगाना है और उसके बाद प्रॉपर आपका कंटेंट रह जाएगा असाइनमेंट्स का जो आपने रिटर्न किया है। तो जब आपका ये सब कंप्लीट हो जाता है तो आपकी तीन फाइल्स लगेंगी, पेपर फाइल्स, क्योंकि मोस्टली जो स्टडी सेंटर्स की रिक्वायरमेंट्स होती है कि हम प्लास्टिक फाइल्स को नहीं एक्सेप्ट करते, हम पेपर फाइल एक्सेप्ट करते हैं। तो आपने पेपर फाइल्स लेनी है, जो गत्ते की फाइल्स होती है, अलग अलग टाइप्स की होती है। मैंने पिछली वाली वीडियो में दिखा भी रखी है कि ये फाइल्स होती है, तो वो फाइल आपने लेके तीन फाइल्स आपने बनानी है, उस पर आपने एक एक असाइनमेंट्स के बारे में प्रॉपर आपका मीनिंग सब रेडी हो जाएगा कंटेंट, तीन फाइल्स हो जाएगी। उसके बाद आपने अगर स्टडी सेंटर नियर है, मोस्टली तो नियर ही होता है क्योंकि हम स्टडी सेंटर वही डालते हैं जहाँ पे हम एग्ज़ाम ईजिली दे पाएँ, नियर है तो वहाँ जाकर आप बाय हैंड Assignment Submit करो अपनी और वहाँ से जो स्लिप मिलेगी उसको कलेक्ट कर लेना। अगर आपका स्टडी सेंटर दूर है तो बाय कोरियर आप Assignment Submit कर सकते हो। जब भी आप अपनी Assignment कोरियर करो, उसकी ट्रैकिंग वगैरह लो, उसको चेक करो कि किस दिन आपकी Assignment वहाँ पहुँची है और उसके बाद आप उसका जो भी ट्रैकिंग वगैरह उसको संभाल के रखो। जब आपका आपकी जो असाइनमेंट्स है वो डिलीवर हो जाती है तो वो मैसेज भी संभाल के रखो, क्योंकि कल को असाइनमेंट्स के मार्क्स आपके अपडेट नहीं होते तो हमारे पास प्रूफ होता है। तो और जब भी हम मेल करते हैं उसके बाद यही रिवर्ट आता है कि आपके पास क्या प्रूफ है कि आपने असाइनमेंट सबमिट की है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है कि जब भी इसका, क्योंकि सिक्स मंथ बाद रिजल्ट आएगा, जब आप अभी असाइनमेंट सबमिट करोगे दिसंबर में एग्ज़ाम होने के बाद फिर जाके जैन में रिजल्ट आएगा, तब तक बच्चों के पास जो भी कुछ होता है वो स्किप कर देते हैं और बाद में रिजल्ट नहीं आता तो दिक्कत आती है, फिर बोलते हैं कि मैम रिजल्ट नहीं आया, अब हम क्या करें, हमने मेल डाल दी बट वो ये बोल रहे कि क्या प्रूफ है, हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है तो हमें रीसबमिट करना होगा। तो ये आपकी मैंने एक बिग मिस्टेक होती है, तो इसको प्लीज़ ध्यान में रखना, आप अपने पास रिकॉर्ड मेंटेन रखना सब कुछ कि आपके पास क्लियर होना चाहिए कि ये मैंने सबमिट किया था, इस दिन को किया था। तो देखिए असाइनमेंट्स के बारे में मैंने स्टेप टू स्टेप आपको गाइड किया है कि ऐसे इस तरह से आपने अपनी जो असाइनमेंट है वो सबमिट करनी है DEC की। अभी वो पर्सनस जो वर्किंग है, जब वो पर्सनस जिनके असाइनमेंट्स पहले सबमिट की थी, मार्क्स अपडेट नहीं हुए, जिनके मान के चलो कोई मिस्टेक कर दी है या फिर कोई भी दिक्कत है, यानी कोई भी प्रॉब्लम है, उसके असाइनमेंट्स के मार्क्स अपडेट करवाने हैं। कोई एक या दो या तीसरी असाइनमेंट्स में अगर किसके मार्क्स कम आए हैं वो मार्क्स आपके अपडेट करवाने हैं। दोबारा आपने असाइनमेंट सबमिट नहीं की बट आपके मार्क्स कम लगे हैं, तो मीनिंग लॉट ऑफ इश्यूज होते हैं असाइनमेंट्स के। अगर आपका भी कोई ऐसा इश्यू होता है तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज करके अपनी डिटेल शेयर कर सकते हो। आपके मार्क्स विद इन ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव डेज में अपडेट हो जाएंगे। उसका एक प्रोसेस रहता है, अगर आप वो फॉलो करते हो तो हम आपके मार्क्स अपडेट करवा देंगे। अभी बात करते हैं वो स्टूडेंट्स जो वर्किंग पर्सनस हैं, जैसे मीनिंग बहुत सारे टीचर्स हैं जो कोर्स कर रहे हैं, जो प्राइवेट टीचर्स हैं वो भी ये कोर्स कर रहे हैं, या फिर बीएड कैंडिडेट्स हैं वो भी ये कोर्स कर रहे हैं, या इसके अलावा जैसे हाउस वाइफ है वो भी ये कोर्स कर रही है जिनकी प्लस टू है बट उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वो रिटर्न कर पाएँ अपनी असाइनमेंट्स। अगर आपको अपनी जो असाइनमेंट है हार्ड कॉपी चाहिए तब भी हम प्रोवाइड कर देंगे। अगर आप ये चाहते हो कि मैम हमारी जो असाइनमेंट है स्टडी सेंटर सबमिट हो जाएँ हमारी तरफ से, तो आपकी डायरेक्ट हम असाइनमेंट स्टडी सेंटर भी सबमिट करवा देंगे। उसके लिए आपको मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करना होगा, अपना I card share करना होगा, अपना मीडियम बताना होगा और जो भी हम आपको अपने नेक्स्ट स्टेप्स बताएंगे उसको फॉलो करना होगा। उसके बाद आपकी जो असाइनमेंट्स है, जैसे अभी इसकी थर्टी चल रही है, थर्टी सितंबर, तो थर्टी सितंबर से पहले पहले हम आपकी जो असाइनमेंट्स है प्रॉपर आपके स्टडी सेंटर सबमिट कर देंगे। और एक बात ये है कि जिन बच्चों को असाइनमेंट में 80 प्लस मार्क्स चाहिए उनको क्या करना होगा, गारंटेड लाइक 80 प्लस मार्क्स ही चाहिए, क्योंकि मान के चलो एक ट्रिक्स होती हैं, अगर आप उस ट्रिक को फॉलो करके अपनी असाइनमेंट सबमिट करते हो तो आपके 80 प्लस ही मार्क्स आएंगे। तो इसके बारे में मैं बताऊंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तभी आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेगी, तो नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना, उसमें मैं आपको ट्रिक बताऊंगी कि असाइनमेंट के 80 प्लस मार्क्स आप कैसे लेके आ सकते हो। सो वीडियो कैसी लगी, हेल्पफुल लगी, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Bye bye.